ये कहानी हिना की है, जिसके हाथों में गजब का हुनर था। बचपन से ही हिना को मेहंदी लगाने का बड़ा शौक था। बिना कहीं से सीखे वो मेहंदी के बहुत ही सुंदर डिजाइन बनाती थी, लेकिन उसके घर के हालात अच्छे नहीं थे। हिना जब सिर्फ दो साल की थी, उसके अब्बा इस दुनिया से रुखसत हो गए थे। तब से उसकी अम्मी सबीना ही सब कुछ संभाल रही थी। हिना, मुझे काम के लिए देर हो रही है, तो तू ऐसा करना, घर के जो भी काम बचे हैं तू निपटा लेना, ठीक है? ठीक है अम्मी, मैं सब कर लूंगी, लेकिन आप काम से लौटते हुए बिरजू अंकल की दुकान से मेहंदी लेती आना, याद से ले आना, भूलना मत। हाँ हाँ ठीक है, चल मैं चलती हूँ, तू सारे काम कर लेना ठीक से। हिना की माँ सबीना लोगों के घरों में काम करके अपना और हिना का खर्च उठा रही थी। वो हिना को स्कूल भेजना चाहती थी, लेकिन स्कूल में एडमिशन के लिए और पैसों की जरूरत थी। सबीना तीन घरों में साफ सफाई और बर्तन धोने का काम कर रही थी और फिलहाल उसकी कमाई से सिर्फ खाने और पहनने का ही जुगाड़ हो पा रहा था। सबीना हर रोज काम निपटाने के बाद नया काम ढूंढने निकल जाती, लेकिन हर रोज मायूसी ही हाथ लग रही थी। अम्मी, आज बड़ी देर हो गई आपको, फिर से काम ढूंढने दूर निकल गई थी क्या? हाँ, कई जगह पूछा लेकिन कहीं बात नहीं बनी। अम्मी, और कितना काम करोगी? तीन घर तो पहले से ही हैं, इससे ज्यादा करोगी तो बीमार पड़ जाओगी। मेरी बात मान लो ना आप, मुझे सोनाली भाभी के ब्यूटी पार्लर से काम सिखवा दो, फिर देखना मैं अपना खुद का पार्लर खोलूंगी और खूब सारे पैसे कमाऊंगी। फिर आपको कहीं भी काम करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वैसे अम्मी, मेरी मेहंदी कहाँ है? खरीदी तो थी ना? नहीं खरीदी और ना ही खरीदूंगी, क्योंकि मेरे पास पैसे नहीं है तेरे शौक पूरे करने के लिए। और एक बात साफ साफ सुन ले हिना, ये पार्लर वार्लर का काम नहीं सिखवा पाऊंगी मैं तुझे। किसी तरह थोड़ी और कमाई बढ़ जाए तो सबसे पहले स्कूल भेजना है तुझे। इतना कहकर सबीना रसोई में चली जाती है। हिना अपने घर के हालात जानती थी और अच्छे से समझती भी थी। वो भी अपनी अम्मी की मदद करना चाहती थी, इसीलिए पार्लर का काम सीखना चाहती थी। लेकिन सबीना को ये सब फालतू लगता था। ऐसे ही दिन बीतते गए, ना सबीना को और काम मिला और ना ही हिना स्कूल जा सकी। फिर एक दिन, अरे वाह हिना, ये डिजाइन तो पार्लर वाली भी नहीं लगा पाई थी और तुमने बिल्कुल जैसे का तैसा बना दिया। हाँ भाभी, आपने जिस दिन ये डिजाइन दिखाया था उसी दिन से इसकी तैयारी कर रही थी। सच में बहुत ही सुंदर मेहंदी लगाई है। अब एक काम करो, ये मेरा पर्स रखा है, जरा खोलो तो इसे। हाँ भाभी, क्या चाहिए पर्स में से? वो पचास रुपए हैं ना, उन्हें निकालो। हाँ ये लीजिए, अब क्या करना है? इन्हें तुम रख लो। अरे नहीं नहीं भाभी, इसकी जरूरत नहीं है। मैंने कभी आपसे पैसे मांगे हैं क्या? मुझे तो मेहंदी लगाने का शौक है, बस इसीलिए लगाती हूँ।
हाँ जानती हूँ और इसीलिए ये पैसे दे रही हूँ, ताकि तुम अपने शौक को अपनी कमाई का जरिया बनाओ। तुम्हें पता है, सोनाली भाभी के पार्लर में एक हाथ का सौ रुपए लेते हैं और मेहंदी भी अच्छी नहीं लगाते। तुम उन्हें कड़ी टक्कर दे सकती हो। लेकिन सुषमा भाभी, मेरे पास कोई क्यों आएगा? मेरा तो पार्लर भी नहीं है और मैंने कहीं से मेहंदी लगाना सीखा भी तो नहीं है। तो क्या हुआ? तुम्हारा काम सबको खींच कर लाएगा। देखो, शादियों का सीजन आने वाला है। मैं अपनी सारी सहेलियों को तुम्हारे बारे में बताऊंगी। उन्हें तुम्हारा काम अच्छा लगा तो वो औरों को बताएंगी। ये तो बहुत अच्छा रहेगा भाभी, मेरा शौक भी पूरा होगा और मैं अम्मी की मदद भी कर पाऊंगी। हिना के पास अगले ही दिन दो औरतें मेहंदी लगवाने के लिए आ गईं। उन्हें सुषमा ने ही हिना के पास भेजा था। हिना पूरी मेहनत से उन दोनों के हाथों पर बहुत ही सुंदर मेहंदी लगाती है, जिसे देखकर वो दोनों बहुत ही खुश हो जाती हैं। इस तरह धीरे धीरे हिना के पास काफी औरतें और लड़कियां मेहंदी लगवाने उसके घर आने लगी और हिना घर बैठे बैठे कमाने लगी। अरे हिना, ये राशन कौन लेकर आया? मैं लाई अम्मी, मेहंदी लगाकर मेरे पास पैसे हो गए थे, उन्हीं से लेकर आई हूँ। हिना की बात सुनकर सबीना की आंखों में आंसू आ जाते हैं। वो हिना का सिर सहलाकर अपने काम में लग जाती है। वक्त के साथ हिना का नाम होने लगा। मोहल्ले के मशहूर पार्लर के बजाय अब हिना के घर पर औरतों की भीड़ आने लगी। आपका सब कुछ हो गया, बस मेहंदी बाकी है। आइए मैं लड़के को बोल देती हूँ, वो फटाफट लगा देगा। नहीं नहीं नहीं, मेहंदी रहने दीजिए, वो मुझे कहीं और से लगवानी है। अरे पर ऐसा क्यों? आप मेहंदी लगवा कर तो देखिए, हमारे यहाँ प्रोफेशनल्स हैं। मैंने लगवा कर देखी है आपके प्रोफेशनल से मेहंदी, इसीलिए तो कहीं और से लगवानी है। आप मुझे बिल बताइए, मैं पे कर देती हूँ। सोनाली को समझते देर नहीं लगी कि वो ग्राहक किससे मेहंदी लगवाने वाली थी। कुछ तो करना ही पड़ेगा इस हिना का, ऐसे तो हमारे यहाँ से कोई मेहंदी लगवाएगा ही नहीं। कुछ सोच सोनाली, ये अपने पार्लर की इज्जत का सवाल है। हिना जिस दुकान से मेहंदी खरीदती थी, सोनाली ने उस दुकान वाले को कुछ पैसों का लालच देकर हिना की मेहंदी में केमिकल मिलाने के लिए तैयार कर लिया। हिना अनजाने में वही केमिकल वाली मेहंदी सबके हाथों में लगाती रही, जिससे ज्यादातर औरतों के हाथों पर एलर्जी हो गई और सभी हिना पर गुस्सा करने लगे। ये कैसी मेहंदी लगाई तुमने? हे भगवान, खुजा खुजा कर मेरे तो हाथ ही छिल गए। अब कैसे करूंगी मैं घर के काम? मुझे सोनाली के पार्लर से ही मेहंदी लगवानी चाहिए था। भले ही डिजाइन अच्छा नहीं बनता, लेकिन कम से कम मेरे हाथों पर ये एलर्जी तो नहीं होती। हिना को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये सब क्यों हुआ। वो बहुत डर गई थी। उसने फौरन अपनी सारी मेहंदी पानी में बहा दी और रोने लगी। हिना, परेशान मत हो बेटी, सब ठीक हो जाएगा। नहीं अम्मी, खुदा पता नहीं किस गुनाह की सजा दे रहे हैं। मैंने तो इतने प्यार से मेहंदी तैयार की थी, इससे पहले तो कभी ऐसा नहीं हुआ। अब मुझसे मेहंदी लगवाने कोई नहीं आएगा, कभी नहीं आएगा। <laughs> क्यों नहीं आएगा? खुदा अपने बंदों का इम्तिहान लेते हैं। अब ये तुम पर है कि तुम्हें हिम्मत करके इसे पार करना है या हार मानकर रोते रहना है। पहले मैं ही तुझे इस काम से दूर रहने को कहती थी, लेकिन अब मैं समझ गई हूं कि इसी काम में तेरी खुशी है और अब मैं तेरे साथ हूं बेटा। शुक्रिया अम्मी, लेकिन अब हम क्या कर सकते हैं? मुझे तो ये भी नहीं पता कि मेरी मेहंदी को आखिर हुआ क्या है। क्या हुआ था ये तो नहीं पता, पर अब आगे क्या करना है इसके बारे में सोचना चाहिए। मैं जिनके यहाँ काम करती हूँ ना, वो मैडम एक आयुर्वेद की डॉक्टर हैं। उन्हें मैंने तेरी मेहंदी दिखाई थी। उन्होंने बताया कि उसमें मेहंदी के अलावा कोई और चीज भी थी जो हाथों को नुकसान दे गई। लेकिन अम्मी, मैंने तो कुछ अलग से मिलाया ही नहीं, फिर ऐसा कैसे हुआ? आ, आ, हो सकता है ये बिरजू की मेहंदी में कुछ गड़बड़ हो। तू ऐसा कर, इस बार दूसरी दुकान से मेहंदी खरीद और सबसे पहले मेरे हाथों पर लगा। और हाँ, और इस सबसे पहले मेरे साथ मिलकर एक तेल बना। मैडम जी ने बताया है कि कैसे बनाना है, उससे सबके हाथों को आराम आ जाएगा। हिना ऐसा ही करती है। उसकी माँ सबीना के हाथों पर मेहंदी का रंग बहुत ही अच्छा चढ़ता है और उसके हाथों को कोई नुकसान भी नहीं पहुंचा था। ये देखकर हिना का खोया आत्मविश्वास फिर लौट आया और वो फिर से अपना मेहंदी लगाने का सामान लेकर अपने घर के बाहर बैठ गई। तभी सोनाली वहां से गुजरी। उसने हिना को देखकर उससे कहा, फिर खोल ली तूने अपनी दुकान? और कितने हाथों को खराब करेगी? न क्वालिटी का पता और न ही डिजाइन की समझ। चली है मुझसे टक्कर लेने। सुन, तेरी भलाई के लिए कह रही हूँ, ये सब छोड़ और वो कर जो तेरी माँ करती है, समझी? तभी वहां पर सोनाली की पांच साल की बच्ची आ जाती है। वो लगातार अपने हाथ खुजा रही थी और रोती जा रही थी। मम्मी, मम्मी खुजी हो रही है, <laughs> मम्मी खुजी। अरे तुमने वो मेहंदी कब लगाई और क्यों लगाई? ए लड़की, तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरी बच्ची के हाथों पर अपनी जहरीली मेहंदी लगाने की? भाभी, श्रद्धा ने बड़े मन से कहा था इसीलिए लगा दी थी मैंने, लेकिन आप चिंता मत करो, ये मैंने एक तेल बनाया है, ये इसके हाथों को ठंडक देगा और फिर सब ठीक हो जाएगा। इतना कहकर हिना सोनाली की बेटी के हाथों पर वो तेल मल देती है, जिससे उसके हाथ कुछ ही देर में बिल्कुल ठीक हो जाते हैं। वाह, मेरे हाथ तो बिल्कुल ठीक हो गए। मम्मा देखो ना, दीदी ने कितनी अच्छी मेहंदी लगाई है। दीदी आज मेरे पैरों पर भी लगा दोगी प्लीज? ये सब देखकर सोनाली हैरान थी। वो जानती थी कि उसकी बच्ची के हाथों पर एलर्जी की जिम्मेदार हिना नहीं बल्कि वो खुद थी। वो ये सब करके भी हिना को मेहंदी लगाने से नहीं रोक पाई, क्योंकि हिना ने एक एक करके सभी के हाथ अपने तेल से ठीक कर दिए थे।
सोनाली शर्मिंदा थी। उसने हिना के सामने हाथ जोड़ते हुए कहा, हिना, मुझे माफ़ कर दो। तुम्हारी मेहंदी में केमिकल मैंने ही मिलवाया था। मुझसे गलती हो गई, बहुत बड़ी गलती हो गई। कोई बात नहीं भाभी, लेकिन इतना ज़रूर कहूँगी कि आपको टक्कर देने का मैंने कभी नहीं सोचा, बल्कि मैं तो हमेशा से आपसे सीखना चाहती थी। तो तुम मेरे पास आई क्यों नहीं? वो भाभी अम्मी के पास पैसे नहीं थे तो बस इसीलिए। क्या हुआ अगर पैसे नहीं थे? तुम्हारे पास जो हुनर है वो पैसों से कहीं ज़्यादा कीमती है। तुम आज से ही मेरे पार्लर में आना शुरू करो और मेरे लिए काम करो। तुम सबको मेहंदी लगाना और मैं तुम्हें उसके पैसे तो दूँगी ही, साथ ही पार्लर का बाकी काम भी सिखाऊँगी, वो भी बिना पैसों के। जो सोनाली पहले हिना के लिए मुश्किल खड़ी कर रही थी, अब उसने एक ही पल में हिना की सबसे बड़ी ख्वाहिश पूरी कर दी थी। सोनाली और हिना दोनों खुश थे, क्योंकि वो दोनों ही अब एक दूसरे की मदद करने जा रहे थे। गरीब चूड़ी वाली। स्नेहलता बहुत ही समझदार, सुलझी और मेहनती लड़की थी। उसके पिता जगदीश और उसकी माँ कमला को उस पर बहुत नाज था। जगदीश एक मणियार था और वो चूड़ियाँ बनाने का काम करता था और स्नेहलता अपने पिता से ये काम बहुत दिल लगाकर सीखा करती थी।
स्नेहलता, बेटा तू ये चूड़ियों का काम मत किया कर। देख तो तेरे हाथ कितने सख्त हो गए हैं।
ये सब मुझे अच्छा लगता है पिताजी। देखो ना, कितने रंगों को कांच में मिलाकर कितना सुंदर चूड़ियों का जोड़ा तैयार होता है।
हाँ, ये बात तो तूने बिल्कुल सच कही। ये रंग बिरंगी चूड़ियाँ बनाने के बाद मुझे भी बहुत सुकून मिलता है।
पिताजी, मैं भी चूड़ियाँ बनाकर बेचा करूँगी।
बेटी, ये चूड़ियाँ तो बनाना सीख ले, लेकिन बेचने वाली बात मत बोल। मैं तेरी शादी ऐसे घर में करूँगा जहाँ तुझे ये सब नहीं करना पड़े।
इसी तरह दिन निकलते हैं और स्नेहलता की उम्र शादी के लायक हो जाती है। एक दिन जगदीश के बचपन का दोस्त नत्थूलाल उसकी दुकान पर आता है। वो भी पेशे से मणियार होता है।
अरे भाई जगदीश, कैसे हो? कैसा चल रहा है काम धंधा? अरे नथुलाल, कितने दिनों बाद आया है तू? यहाँ तो सब ठीक है, तू बता तेरे परिवार में तो सब ठीक ठाक है ना? हाँ हाँ सब बढ़िया है। चूड़ियाँ लेने आया था, सोचा इस बार तेरे यहाँ से चूड़ियाँ लेकर जाता हूँ। बहुत लोगों से तारीफ़ सुनी है तेरी चूड़ियों की। हाँ हाँ, क्यों नहीं।
तभी जगदीश अपनी बेटी को बोलता है कि अंकल के लिए चाय पानी लेकर आओ। स्नेहलता चाय पानी लेकर आती है। नमस्ते अंकल।
नमस्ते स्नेहलता बेटा, तुम तो बहुत बड़ी हो गई हो। आखिरी बार जब देखा था तो छोटी सी यहीं इधर उधर घूमती रहती थी।
तभी स्नेहलता की माँ कमला भी वहां आ जाती है। अरे नत्थू भैया, आप बहुत दिनों बाद आना हुआ।
हाँ भाभी, काफी समय बाद आया हूँ। आज चूड़ियां लेनी थी तो जगदीश के पास चूड़ियां लेने आया हूँ।
नत्थूलाल वहां से काफी सारी चूड़ियां लेकर चला जाता है। रास्ते में उसे ख्याल आता है कि स्नेहलता बहुत अच्छी लड़की है, क्यों ना अपने बेटे रवि की शादी इससे करा दूं, इससे मेरा बेटा भी सुधर जाएगा। नत्थूलाल का बेटा रवि वैसे तो अपने पिताजी के साथ दुकान पर काम करता था, लेकिन उसका मन कभी भी काम में नहीं लगता था। वो हमेशा सपने देखता था कि कहीं से बहुत बड़ा खजाना मिल जाए और वो मजे की जिंदगी जिए। नाथूलाल कई बार उसको ये बात समझा चुका था, पर उसकी समझ में कुछ नहीं आता था। और स्नेहलता को देखकर नाथूलाल को लगा कि अगर इसकी शादी रवि से हो जाएगी तो रवि सुधर जाएगा। यही सोचकर वो अगली बार जगदीश के पास जाता है।
भाई जगदीश, देखो इस बार मैं तुमसे कोई चूड़ियां वूड़ियां लेने नहीं आया हूं। तो फिर क्या हुआ भाई नत्थू, क्या कहना चाहते हो? मुझे तुम्हारी बेटी स्नेहलता बहुत अच्छी लगी। मैं अपने बेटे रवि के लिए उसका हाथ मांगने आया हूं। अरे ये तो बहुत अच्छी बात है। तुम्हारा बेटा क्या करता है? आ, वो मेरे साथ दुकान पर ही बैठता है और तुझे मेरे काम धंधे का तो पता ही है। अब बता, क्या तू स्नेहलता का हाथ मेरे बेटे रवि के लिए देगा? रुको, मैं पहले कमला से पूछ लेता हूं। हाँ हाँ, क्यों नहीं।
कमला भी ये सुनने के बाद स्नेहलता का हाथ रवि को देने के लिए तैयार हो जाती है। धूमधाम से रवि और स्नेहलता की शादी हो जाती है, पर शादी के कुछ दिन बाद ही स्नेहलता को एहसास होता है कि रवि बहुत आलसी है। पिताजी रोज सुबह टाइम से जाकर दुकान खोल लेते हैं, आप इतनी देर तक घर पर रहते हो, ये सब अच्छा नहीं लगता। आप भी पिताजी के साथ टाइम से दुकान पर पहुंच जाया करो।
मुझे मेरा काम समझाने की जरूरत नहीं है। मुझे पता है मुझे क्या करना है और मैं क्या कर रहा हूं।
जब आप जानते हैं तो फिर जाकर पिताजी का हाथ क्यों नहीं बटाते?
तुम्हारा काम घर संभालना है, तो तुम अपने काम पर ध्यान दो।
इसी तरह चार साल निकल जाते हैं। स्नेहलता दो बच्चों की मां बन जाती है, पर रवि के स्वभाव में कोई फर्क नहीं पड़ता। और एक दिन स्नेहलता के ससुर नथुलाल को दिल का दौरा पड़ता है और वो गुजर जाते हैं। एक दो दिन बाद रवि दुकान पर जाना शुरू करता है। स्नेहलता को लगता है कि अब रवि सुधर जाएगा।
स्नेहलता, मैं दुकान पर जा रहा हूं।
ये लीजिए खाने का टिफिन और दिल लगाकर काम कीजिएगा।
काम तो करना ही पड़ेगा, वरना तुम्हारा और तुम्हारे बच्चों का खर्चा कैसे चलेगा?
ये आप कैसी बातें कर रहे हैं, बच्चे आपके भी हैं।
मैं तो ये सब चाहता ही नहीं था। पिताजी को ही पड़ी थी मेरी शादी करवाने की।
ये सुनकर स्नेहलता को बहुत बुरा लगता है। स्नेहलता के दोनों बच्चों की उम्र ज्यादा नहीं थी। उसे लगा जैसे जैसे बच्चे बड़े होंगे रवि अपनी जिम्मेदारियां समझ लेगा। छह महीने जैसे तैसे कटते हैं। नंदू का जन्मदिन आ जाता है। सुनो रवि, नंदू का जन्मदिन है परसों और मैं चाहती हूँ कि मम्मी पापा को भी बुला लो,
तुम्हारा दिल जिसको चाहे उसे बुलाओ, मुझे क्यों सुना रही हो?
क्योंकि मैं आपसे पूछ रही हूँ।
तुम्हें जो करना है करो।
स्नेहलता नंदू के जन्मदिन वाले दिन सुबह जल्दी उठती है। वो देखती है कि रवि घर पर नहीं है। उसे लगा कि वो बाहर गया होगा, अभी थोड़ी देर में आ जाएगा। दोपहर तक स्नेहलता के मम्मी पापा भी आ जाते हैं। उन्हें देखकर स्नेहलता और बच्चे खुश होते हैं।
क्या हुआ बेटा, ये रवि कहां रह गया, अभी तक नहीं आया?
बेटे के जन्मदिन पर वो घर पर नहीं है, क्या दुकान पर है? नहीं माँ, आज वो दुकान पर भी नहीं गए। मैं दो बारी सुबह से दुकान पर हुआ ही हूँ, पता नहीं कहाँ चले गए। ये तो बहुत ही लापरवाही की बात है। काफी इंतजार करने के बाद भी रवि घर नहीं आता। स्नेहलता के मम्मी पापा भी चले जाते हैं। अगले दिन सुबह स्नेहलता को एक खत मिलता है।
मैं रवि तुम लोगों की जिम्मेदारी नहीं उठा सकता, इसलिए दुकान पर रखा हुआ जितना भी पैसा था और बैंक में जो पैसा था मैं लेकर जा रहा हूं, और ये दस हजार रुपए तुम्हारे लिए।
ये पढ़कर स्नेहलता होश खो बैठती है और रोने लगती है। उसके माता पिता उसे वापस घर बुलाते हैं, पर वो जाने से इनकार कर देती है। एक महीना जैसे जैसे कटता है और वो पैसे भी खत्म होने लग जाते हैं। अब स्नेहलता के सामने अपने और अपने बच्चों की परवरिश का मुद्दा खड़ा हो जाता है। तभी स्नेहलता फैसला करती है कि वो इस तरह गरीबी की जिंदगी नहीं जिएगी। उसके हाथों में हुनर है और वो अब चूड़ियां बनाने और बेचने का काम करेगी। स्नेहलता चूड़ियां बनाना शुरू कर देती है और फेरी लगाकर बेचना शुरू कर देती है। दोनों बच्चों को भी वो अपने साथ रखती है। धीरे धीरे उसकी चूड़ियां लोगों को पसंद आने लगी। एक बार वो एक मोहल्ले में चूड़ियां बेच रही थी कि कुछ औरतें उससे चूड़ियां लेने लगती हैं। ये हरी चूड़ियां तो दिखाना, बहुत प्यारी लग रही है। और मुझे वो लाल नगों वाली चूड़ियां दिखाना। ये लीजिए, ये हरी वाली देखें और इसमें आपको और भी रंग मिल जाएंगे। और ये लाल रंग वाली चूड़ियां, इसमें भी आपको कई तरह की चूड़ियां मिल जाएंगी। बहुत सुंदर चूड़ियां हैं, कहाँ से लाती हो? ये सब चूड़ियां मैंने खुद बनाई है। ये तो बहुत ही सुंदर चूड़ियां हैं। ऐसा करो तो मुझे ये हरी वाली, लाल वाली और वो पीली चूड़ियां दो दो दर्जन कर दो।
स्नेहलता कागज़ लेकर उसमें चूड़ियाँ पैक करने लगती है। तभी एक आदमी वहाँ से गुजर रहा होता है। वो स्नेहलता की चूड़ियाँ देखता है और वहीं रुक जाता है।
ये चूड़ियों की डिज़ाइन तो बहुत ही सुंदर है। क्या मैं जान सकता हूँ कि तुम ये चूड़ियाँ कहाँ से लाती हो?
ये सब चूड़ियाँ मैंने खुद बनाई हैं।
ये सचमुच बहुत ही सुंदर है। मैं एक मणियार हूँ और शहर में मेरी चूड़ियों की दुकान है। मैं तुमसे ये चूड़ियाँ खरीदना चाहता हूँ।
हाँ हाँ बाबूजी बताइए कितनी पैक कर दूँ?
तुम समझी नहीं बहन जी, मैं कह रहा हूँ कि मैं ये सारी चूड़ियाँ खरीदना चाहता हूँ।
आप ये सारी चूड़ियाँ ले लेंगे?
मैं ये सारी चूड़ियाँ भी लूँगा और तुम्हें कुछ चूड़ियों के ऑर्डर भी देता हूँ। तुम कहाँ रहती हो मुझे बताओ।
यही दूसरे गाँव में रहती हूँ।
अगर बुरा ना मानो तो क्या मैं पूछ सकता हूँ, ये दोनों बच्चे तुम्हारे हैं और तुम इस तरह इन्हें अपने साथ लेकर क्यों घूम रही हो?
ये मेरे ही बच्चे हैं। उनकी देखभाल के लिए घर पर कोई नहीं है, इसलिए अपने साथ लेकर चूड़ियाँ बेचने निकल जाती हूँ।
ओहो, सुनकर दुख हुआ। मेरी बात मानो बहन, तुम ये सारी चूड़ियाँ मुझे भेज दो और मैं तुम्हें चूड़ियों के ऑर्डर दूँगा। तुम घर में बैठकर ही चूड़ियाँ बनाना और बेचना। इतने छोटे बच्चों को लेकर कहाँ मारी मारी फिरोगी?
और फिर वो आदमी जिसका नाम किशन लाल होता है, सारी चूड़ियाँ खरीद लेता है और अगली चूड़ियों का ऑर्डर भी दे देता है। अब स्नेहलता चूड़ियाँ बनाती और घर से ही बेचती। इस तरह वो दोनों बच्चों का ध्यान भी रखती और देखते ही देखते कई साल निकल जाते हैं। स्नेहलता की मेहनत रंग लाती है। वो अब ठीक ठाक कमा लेती थी, जिससे वो अपने और अपने बच्चों का गुजारा करती। माँ माँ, आज खाने में कुछ अच्छा बनाओ ना। <laughs> बता मेरी बिटिया को क्या खाना है? माँ, आज खीर पूरी बनाओ ना।
मुझे भी खीर पूरी खानी है।
ठीक है, आज मैं अपने बच्चों के लिए खीर पूरी बनाती हूँ। स्नेहलता खीर पूरी बनाने लगती है। पूरी बनाते बनाते वो सोचती है कि कितने साल निकल गए, आज बच्चे बड़े हो गए हैं। कुछ सालों बाद और बड़े हो जाएँगे और कामयाब बन जाएँगे। बहुत मेहनत लगी है मुझे यहाँ तक आने में। इस मेहनत को मैं जाया नहीं जाने दूँगी। मैं और मेहनत करूँगी और अपने बच्चों को अच्छी लाइफ दूँगी। स्नेहलता फिर बच्चों को खाना खिलाकर सुला देती है। इस तरह कई महीने और निकल जाते हैं। एक दिन स्नेहलता सुबह घर का काम कर रही होती है, तभी दरवाजे पर दस्तक होती है। गोपी बेटा, जरा दरवाज़ा तो खोलना, देखो कौन आया है।
ठीक है मम्मी। मम्मी कोई अंकल आए हैं, आपको पूछ रहे हैं।
कौन आया है? और दरवाजे पर रवि को खड़ा देखकर चौंक जाती है।
कैसी हो स्नेहलता? देखो, मैं वापस लौट आया हूँ।
अब मैं तुम्हें और बच्चों को छोड़कर कभी नहीं जाऊँगा।
रवि, वहीं रुक जाओ जहाँ तुम खड़े हो। अब इस घर में तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं है। किन बच्चों के साथ रहने की बात कर रहे हो, जो तुम्हें जानते तक भी नहीं है?
मुझे माफ़ कर दो स्नेहलता, मैं उस टाइम समझ नहीं पाया। मुझे अपनी जिम्मेदारियाँ बोझ लगती थी।
रवि, तुम्हें उस टाइम क्या लगता था, क्या नहीं लगता था, मुझे नहीं पता। लेकिन आज इतने सालों बाद जब मैं अपने आप को और अपने बच्चों को संभाल चुकी हूँ तो मुझे नहीं लगता अब हम तीनों को तुम्हारी ज़रूरत है।
ऐसा ना कहो, मैं तुम लोगों को अब कभी छोड़कर नहीं जाऊँगा। मैं तुमसे वादा करता हूँ।
रवि, मैंने कहा ना कि अब हम लोगों को तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं है। और रही बात भरोसा करने की तो मेरी बात सुनो। जो इंसान एक बार धोखा दे सकता है, वो दूसरी बारी भी ज़रूर देगा। इसलिए अब तुम यहाँ से चले जाओ। और ये कहकर स्नेहलता दरवाज़ा बंद कर देती है। माँ, कौन है ये? कोई नहीं थी बेटी। मुसाफिर था, रास्ता भूल गया था। चलो, तुम भैया के साथ खेलो, मुझे चूड़ियाँ बनानी है।
Please subscribe this channel.